हेलो फ्रेंट्स वास्ट्रिया काल मैं गगन कहरा तो अपने चैनल टेस्ट एंट्रेंड देऊती वेलकम कर दियां आई होब कि तुसी सारे जड़ें बहुत अच्छी होगे आज जैसे तो अडेली लेके आया एक इस तरह दी मिठाई जिननों तुसी एक बर बनाओंगे तो महीन पर खाऊंगे एजड़ी मिठाई है एदी शेल्फ लाइफ राउंड वन वान थुन दी है एक खाण विच बहुत ही तेस्टी है आजी एह है जी खुर्मी इननों बनाओंगे लिए अप एक बाउल दे विच मैजरिंग कप दिनाल टू कपस अपा मैधल लमागे उस्तो बाद आप जड़ें पिंच ओफ साल्ट लमागे जड़े साल्ट है वो जड़े स्वीटनेस टेस्ट नों इन्हेंस कर दे अब बहुत ज़्यादा साल्ट नहीं लड़े तो उसी देख सकते हो कि एथे में एक पिंच ओफ साल्ट ले आए वो अच्छी तरह दिनाल में उपर स्प्रेड कर देते हो उस्तो बाद आराउंड टू टेबल स्पून आप देसी की दे लमागे तुसी चाहो था रिफाइंड वाइल बटर जो भी वाइल तो अडिकुल है तुसी यो यूज कर सकते हो उस अच्छी तरह दे नाल जड़ा वाइल नू बिच मिक्स कर देन पानी तुसी कोशा लणा है गुन्गुने पानी दे नाहालतो से एक डो रैडी करोंगे स्लोली स्लोली पानी पाकी डो रैडी कर लेंगे हाद पर रिस्तो बाद इस एक लोईबना मागे आप आप आछी तरहाँ दे नाल हेट ान्याल नो वेलिétait जड़ा ठीकनेस है बह ज्यादा मोटा वे ने बनाणे तो बहुत ज़ादा पदलए भी ने बनाणे तो ब्रफेक्ट और अब नेis कटिंग कर लएगा की अगर तुसी चाहो तो तुसी यहनु जड़ाय लंबा लंबा भी कट सकते। मैं थे बहुत ज्यादा लंबे था नहीं मैं छोटी छोटी शेप दे विच कट रही हैं। मेरे जड़े खुर्मे जड़े ने ओ राड़ी हो चुके ने फ्राइ करन दे लें। उना पैननों एक प्लेट दे विच राख लवांगे। दूसरी साइड में वाइल जड़ाय गर्म होणली राख देता सी। अज यह थे एक गल्दतियान रखना है कि जड़े तुसी एक खुर्मे ने ओनानों मीडियम टू लो फ्लेम दे उपर ही कुक करना है। अगर तुसी एक प्लेट दे विच ट्रांसफर करला मागे। यह थे आप प्लेट दे विच ट्रांसफर करले आए। यह बाणके बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी राडी होए ने। साइड दे उपर राख दवांगे नानों आप ठंडे होण देली। दूसरी साइड आप जड़े है चाशनी दी प्रेपरेशन करांगे। जड़े मेशरिंग कप देनाला आपा आटाले आसी ओसे मेशरिंग कप देनाला आपा 1.5 जड़ा काप यह शुगर लेनी है। मेरी थोड़ी ब्राउन शुगर देविच एड़े वाइट देविच। आपा जड़े ओस्तों हाफ जड़े आपा वाटर लमागे। आपा अच्छी तरह देनाले नूँ बॉयल होन दमागे। टूई लैचीज में देविच एड़ कीती है ने। जड़ी मेरी चाशनी है जड़ी है उबढ़ने स्टार्ट हो गई है। यह उबढ़ रही है थे। उस्तों बाद जड़ा आपनू टेक्स्टर चाहिदा है वह एक तार दी चाशनी चाहिदी है आपनू आराउंड टैन मिनट हो गए ने। जड़ी चाशनी है वह बहुत प्रेड कर देवांगे। हाँचे दूसे ते देख साकते हो कि जड़ी आपचाशनी है वह सारी खुर्मिया देव उपर आपस प्रेड कर देती है। यह 10-15 मिनट इस तरह ही एस नू छड़ देवो ते जड़े खुर्मी ने वह अच्छी तरह दे नाल जड़ा शूगर अब्जर्ब कर लाणगे। 15-20 मिनट दे बाद जड़ाए ड्राइ होने स्टार्ट हो जाणगे। उस तो बाद जड़ी शूगर है जड़ी एक्स्टा शूगर है वह इना दे उपर जड़ी कूट होने स्टार्ट हो जाएगे। तुससे देख साकते हैं 10-15 मिनट तो बाद एमेदे टेक्स्टर दे विच आगे ने उस तो थोड़ा टाइम बाद जड़ाएगा परफेक्ट टेक्स्टर जड़ा है और रेडी होके आगया है कुछ इस तरह लग रहे हैं जड़ी शूगर है वाइट बनके होने उपर लग चुकी है खान दे विच बहुत ही टेस्टी ह दिये आगजी जड़ी साधे खुर्मे ने और रेडी ने बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके रेडी होए ने आयोब कि तुसी भी ज़रूर ट्राइ करोंगे फ्रेंड्स अगर तुसी मेरे चैनल ते नमें हो ता प्लीज मेरे चैनल नू सब्सक्राइब शेयर एंड लाइक करो अगर तो अनू मेरे रेस्पीज पसांदा दियाने ता प्लीज मेरे रेस्पीज दे उपर कमेंट जरूर करो आजी फ्रेंड्स कल मिल देया एक नमी वीडियो दिना तर तक दिले वाई थैंक्यू थैंक्स फो वाचिंग मैं चैनल